नमस्कार मित्रों, डिज़ायर point चैनल के एक नए वीडियो लेक्चर में मैं हूं अमित दुबे और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम कक्षा दस हिंदी के अंतर्गत दिए गए संस्कृत के प्रथम पाठ का अध्ययन करेंगे, जिसका नाम है varanasi. इस चैप्टर में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबसे एक छोटा सा प्रॉमिस करता हूं कि जब ये वीडियो लेक्चर कंप्लीट होगा तो ये चैप्टर आपके लिए धुआं होने वाला है, यानी बहुत ही बारीकी से और बहुत सरल शब्दों में मैं आज आपको ये चैप्टर पढ़ाने वाला हूँ और आज के बाद ये चैप्टर आपके लिए बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाएगा। चलिए अपने चैप्टर पर चलते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं प्रथमा पाठा यानी प्रथम पाठ। चैप्टर का नाम है varanasi, जिसे आजकल हम बनारस के नाम से भी जानते हैं। ध्यान देने वाली बात यहाँ पर यह है कि ये चैप्टर बोर्ड एग्ज़ाम में ज़रूर आएगा। इस 95 क्या 99 परसेंट चांस है, सौ में से निन्यानवे परसेंट चांस है कि इस चैप्टर से हिंदी अनुवाद आपको ज़रूर मिलेगा और चार अंक का आता है हिंदी अनुवाद, तो इस चैप्टर को ध्यान से पढ़ के जाइएगा। चलिए आज इस चैप्टर को कब पढ़ते हैं पूरे आनंद के साथ। तो कहते हैं varanasi सुविख्याता प्राचीना नगरी। varanasi सुविख्याता, सुविख्याता का मतलब होता है बहुत प्रसिद्ध, प्राचीना यानी प्राचीन, नगरी मतलब नगरी या फिर नगर। तो varanasi बहुत प्रसिद्ध प्राचीन नगरी है। क्लियर है? varanasi बहुत प्रसिद्ध प्राचीन नगरी है। इयम, इयम मतलब यह, विमल सलिल तरंगया। देखिए विमल सलिल, विमल सलिल का तात्पर्य तो यहाँ पर है स्वच्छ जल की तरंगया। जल में तरंगे उठती हैं, पानी जब बहता है तो तरंगे उठती हैं, तो आप तरंग भी बोल सकते हैं, लहर भी बोल सकते हैं। तो विमल सलिल तरंगया, इसको ऐसे भी बोल सकते हैं कि स्वच्छ जल की तरंगें या फिर स्वच्छ जल की लहरें। गंगया गंगा, कूले यानी तट पर, किनारे पर, स्थिता स्थित है। तो इयम यहाँ विमल सलिल स्वच्छ जल की तरंगों वाली गंगा के कूले तट पर स्थिता स्थित है। यहाँ पर तरंगिया लिखा है ना, तो तरंगिया यानी तरंग, विमल सलिल यानी स्वच्छ जल की, तो स्वच्छ जल की तरंगों वाली गंगा के तट पर स्थित है। आस्या घाटानाम वलयाकृति पंक्ति धवलयाम चंद्रिकायाम बहुराजते। आस्या घाटानाम, आस्या इसके, घाट्यानाम घाटों की, वलयाकृत पंक्ति, वलयाकृत पंक्ति, वलयाकृत का मतलब होता है घुमावदार आकार वाली, तो वलयाकृत पंक्ति यानी घुमावदार आकार वाली धवलयाम चंद्रिका, चंद्रिकायाम चंद्रमा के सफ़ेद प्रकाश में, बहुराजते, बहुराजते यानी बहुत सुंदर लगती है। तो इसके घाटों की घुमावदार आकृति चंद्रमा के सफ़ेद प्रकाश में बहुत सुंदर लगती है। आगणितः पर्यटकाः सुदूरेभ्यः देशेभ्यः नित्यम अत्र आयन्ति। तो आगणिता यानी अनेक, जिनकी गणना ना की जा सके, जिनकी गिनती ना की जा सके। पर्यटका यानी घूमने वाले लोग, पर्यटक। सुदूरेभ्यः, सुदूरेभ्यः यानी दूर दूर से, देशेभ्यः यानी देश, तो दूर दूर के देशों से, नित्यम, नित्यम यानी प्रतिदिन, अत्र यहाँ, आयन्ति आते हैं। तो दूर दूर के देशों से प्रतिदिन अनेक पर्यटक यहाँ आयत आते हैं। आस्या घाटा नाच, इसके घाटों की शोभा सुंदरता को विलोक्य देखकर इमा इसकी बहु बहुत अधिक प्रशंसति प्रशंसा करते हैं। और इसके घाटों की सुंदरता को देखकर इसकी बहुत प्रशंसा करते हैं। तो ये है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ से लेकर यहाँ वाला ना इतनी बार पूछा गया है बोर्ड एग्जाम में कि आप किसी भी मॉडल पेपर को उठाकर देख लीजिए, ये आपको मिल जाएगा। तो ध्यान से पढ़िएगा इसको। चलिए एक बार फिर से पढ़ लेते हैं, आएगा ज़रूर क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये चैप्टर। चलिए, varanasi सुविख्याता प्राचीना नगरी, इसका मतलब है कि varanasi बहुत प्रसिद्ध प्राचीन नगरी है। यहाँ स्वच्छ जल की तरंगों वाली गंगा के तट पर स्थित है। इसके घाटों की घुमावदार आकृति चंद्रमा के सफ़ेद प्रकाश में बहुत सुंदर लगती है। यहाँ प्रतिदिन दूर दूर के देशों से अनेक पर्यटक आते हैं, या फिर दूर दूर से या फिर दूर दूर के देशों से प्रतिदिन यहाँ अनेक पर्यटक आते हैं और इसके घाटों की सुंदरता को देखकर इसकी बहुत प्रशंसा करते हैं। अब आगे चलते हैं। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसे अपने मित्रों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए ताकि वो भी इसे पढ़ के जाएं, ये आएगा ज़रूर। वाराणस्याम प्राचीन कालदेव गेहे गेहे विद्यायाः दिव्यं ज्योतिः द्योतते। वाराणस्याम यानी varanasi में, प्राचीन कालदेव यानी प्राचीन काल से ही, गेहे गेहे, गेहे मतलब होता है घर, तो गेहे गेहे घर घर में, विद्यायाम विद्या, दिव्य अलौकिक ज्योति ज्योति या फिर ज्योति ही कहिए, दोदते दोदते मतलब होता है प्रकाशित है। तो varanasi में प्राचीन काल से ही घर घर में विद्या की अलौकिक ज्योति प्रकाशित है। अधुनापि अत्र संस्कृत वाङ्धारा सततं प्रवहति, जनानां ज्ञानाच वर्धयति। अधुनापि आज भी, अत्र यहाँ, संस्कृत वांगधारा संस्कृत वांगधारा संस्कृत वाणी का प्रवाह, सततम सततम यानी लगातार, प्रवहति प्रवहति यानी प्रवाहित हो रहा है। आज भी यहाँ संस्कृत वाणी की धारा लगातार प्रवाहित हो रही है। जनानाम जनानाम जन मतलब लोग, और लोगों के ज्ञानाच ज्ञान को वर्धयति बढ़ा रही है। ठीक है, और लोगों के ज्ञान को बढ़ा रही है। बहुत स्लो पढ़ा रहा हूँ ताकि याद हो जाए एक ही बार में, बहुत इंपॉर्टेंट है ना। अत्र यहाँ, अनेके, अनेक मतलब बहुत से, तो अनेक, आचार्य आचार्य, मूर्धन्यः, मूर्धन्यः का मतलब होता है उच्च कोटि के, विद्वांसा, विद्वांसा मतलब विद्वान, तो उच्च कोटि के विद्वान, वैदिक वांगमस्य, वैदिक वांगमस्य यानी वैदिक साहित्य के अध्ययने अध्यापने, अध्ययन और अध्यापन में, चा मतलब और, तो अध्ययन और अध्यापन में इदानी निरतः, इदानी मतलब इस समय भी, निरता मतलब लगे हुए हैं। तो यहाँ पर इस समय भी अनेक आचार्य और उच्च कोटि के विद्वान वैदिक साहित्य के अध्ययन और अध्यापन में लगे हुए हैं। ना केवलम भारतीय, ना केवलम केवल, भारतीय भारतीय ही ना, ना मतलब नहीं, तो केवल भारतीय ही नहीं, अपितु, अपितु, अपितु मतलब होता है बल्कि, तो हम अपितु को अपितु ही पढ़ सकते हैं। अपितु वैदेशिका विदेशों से भी, गीर्वाण्यः, गीर्वाण्य यानी देववाणी संस्कृत, देववाणी संस्कृत के अध्ययनाय अध्ययन के लिए अत्र यहाँ आगच्छन्ति आते हैं। निःशुल्कम और निःशुल्क यानी जिसका पैसा ना लगे, चा विद्याम विद्या ग्रहणन्ति ग्रहण करते हैं और निःशुल्क विद्या ग्रहण करते हैं। तो यहाँ पर ना केवल भारतीय यानी केवल भारतीय ही नहीं अपितु विदेशी भी, यानी केवल भारतीय ही नहीं अपितु विदेशी भी यहाँ पर देववाणी संस्कृत के अध्ययन के लिए आते हैं। अत्र मतलब यहाँ, ठीक है। तो केवल भारतीय ही नहीं अपितु विदेशी भी यहाँ देववाणी संस्कृत के अध्ययन के लिए आते हैं और निःशुल्क विद्या प्राप्त करते हैं या फिर निःशुल्क विद्या ग्रहण करते हैं। अत्र यहाँ पर हिंदू विश्वविद्यालय, संस्कृत विश्वविद्यालय, काशी विद्यापीठम इत्येत त्रयः विश्वविद्यालयाः सन्ति। तो अत्र यहाँ पर हिंदू विश्वविद्यालय, संस्कृत विश्वविद्यालय, काशी विद्यापीठ, ये तीनों का नाम आपने सुना होगा। तो यहाँ पर हिंदू विश्वविद्यालय, संस्कृत विश्वविद्यालय और काशी विद्यापीठ इत्येत ये त्रयः तीन, ये तीन विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय सन्ति हैं। यहाँ पर हिंदू विश्वविद्यालय, संस्कृत विश्वविद्यालय, काशी, सॉरी ऐसे पढ़िए कि यहाँ पर हिंदू विश्वविद्यालय, संस्कृत विश्वविद्यालय और काशी विद्यापीठ ये तीन विश्वविद्यालय हैं। एषु जिनमें नवीनान, नवीनान यानी नए, प्राचीनानाच, यहाँ पे चा भी है, चा मतलब और या फिर तथा, प्राचीन प्रचार, प्राचीन मतलब पुराने, जिनमें नए तथा, चा मतलब तथा, प्राचीनाना, प्राचीना मतलब पुराने, तो जिनमें नए तथा पुराने ज्ञान विज्ञान, ज्ञान विज्ञान के विषयाणाम विषयों का अध्ययनम अध्ययन प्रचलति चलता रहता है। जिनमें नए तथा पुराने ज्ञान विज्ञान के विषयों का अध्ययन चलता रहता है। तो थोड़ा तेजी से इसको भी पढ़ते हैं। किसी भी मॉडल पेपर को, किसी भी क्वेश्चन पेपर को जो बोर्ड एग्जाम में आया हो उठाकर देखिएगा, 19, 20, 21, 22 सब में आया है, ये हर साल पूछा जाता है, ऐसा चैप्टर है, तो पढ़ के जाइएगा अच्छी तरह से। चलिए ये पढ़ लेते हैं एक बार फिर से कि वाराणस्या प्राचीन काल देव गेहे गेहे विद्या दिव्य ज्योति दोदते, यानी varanasi में प्राचीन काल से ही घर घर में विद्या की अलौकिक ज्योति प्रकाशित है और आज भी यहाँ संस्कृत वाणी की धारा लगातार प्रवाहित हो रही है। यानी थोड़ा जल्दी पढ़ा दिया, आज भी यहाँ संस्कृत वाणी की धारा प्रवाहित हो रही है और लोगों के ज्ञान को बढ़ा रही है। यहाँ आज भी अनेक आचार्य और उच्च कोटि के विद्वान वैदिक साहित्य के अध्ययन और अध्यापन में लगे हुए हैं। केवल भारतीय ही नहीं बल्कि विदेशी भी देववाणी संस्कृत के अध्ययन के लिए यहाँ आते हैं और निःशुल्क शिक्षा प्राप्त करते हैं या फिर निःशुल्क शिक्षा ग्रहण करते हैं या फिर निःशुल्क विद्या प्राप्त करते हैं। ठीक है, विद्या लिखत विद्या भी लिख दीजिए। यहाँ हिंदू विश्वविद्यालय, संस्कृत विश्वविद्यालय और काशी विद्यापीठ ये तीन विश्वविद्यालय हैं। यहाँ यानी येषु, जहाँ या फिर जिनमें नए तथा पुराने या फिर आप हाँ चलिए ऐसे ही पढ़िए, नए तथा पुराने ज्ञान विज्ञान के विषयों का अध्ययन चलता रहता है। आगे चलें। एषा नगरी भारतीय संस्कृतेः संस्कृत भाषायाश्च केंद्रस्थलम अस्ति। तो एषा नगरी यानी यह नगरी भारतीय संस्कृति, भारतीय संस्कृति संस्कृत भाषायाश्च चा लगा है और संस्कृत भाषाया संस्कृत भाषा का केंद्रस्थलम केंद्र स्थल अस्ति, अस्ति मतलब है। तो यह नगरी भारतीय संस्कृति चा मतलब और, तो भारतीय संस्कृति और संस्कृत भाषाया और संस्कृत भाषा का केंद्र स्थल है। क्लियर है ना यहाँ तक कि यह नगरी भारतीय संस्कृति और संस्कृत भाषा का केंद्र स्थल है। इतएव, इतएव मतलब होता है यहीं से। संस्कृत वांग्मय, संस्कृत वांग्मय का तात्पर्य है संस्कृत साहित्य। यहाँ पे चा भी है और आगे है संस्कृतेच, तो संस्कृतेश्च, चा का मतलब होता है और, तो संस्कृत वांग्मय उसके बाद हम और बोलेंगे, ठीक है। तो संस्कृत साहित्य और संस्कृति, संस्कृति का मतलब संस्कृति, आलोका, आलोक मतलब होता है प्रकाश, सर्वत्र मतलब सभी जगह, प्रसुता, प्रसुता मतलब फैला है। इतएव यहीं से संस्कृत साहित्य और संस्कृति का प्रकाश सभी जगह फैला है। मुगल युवराजः दारा शिकोह अत्रागत्य भारतीय दर्शन शास्त्राणाम अध्ययनम् अकरोत्। मुगल युवराजा यानी मुगल युवराज, उसका नाम क्या था? दारा शिकोह। तो मुगल युवराज दारा शिकोह ने अत्रागत्य, अत्रागत्य यानी यहाँ आकर भारतीय दर्शन शास्त्राणाम, भारतीय दर्शन शास्त्राणाम शास्त्रों का अध्ययनम, अध्ययन अकरोत किया था। तो मुगल युवराज दारा शिकोह ने यहाँ आकर भारतीय दर्शन शास्त्रों का अध्ययन किया था।
सा, सा वह तेषाम ज्ञाना ज्ञानेन, तेषाम यानी उनके, ज्ञानेन ज्ञान से, वह उनके ज्ञान से या फिर वह इनके ज्ञान से तथा प्रभावितः अभवत। तथा प्रभाविता, प्रभावित मतलब इतना ज़्यादा प्रभावित अभवत हुआ, वह इनके ज्ञान से इतना ज़्यादा प्रभावित हुआ कि यत तेन उपनिषदाम अनुवादः पारसी भाषायां करिता। यत तेन कि उसने, कि उसने तेन इन उपनिषदाम उपनिषदों का अनुवादः अनुवाद पारसी, पारसी मतलब फारसी, फा फल वाला, फारसी भाषा में करिता करवाया। बहुत स्लो पढ़ा रहा हूँ ताकि एक ही बार में याद हो जाए, इतना स्लो कोई नहीं पढ़ाएगा, इतना आसान एक एक वर्ड समझा के कोई नहीं पढ़ाएगा, तो ध्यान से समझिएगा। चलिए यहाँ से एक बार फिर से पढ़ लेते हैं इस चैप्टर को। तो ऐसा नगरी भारतीय संस्कृति संस्कृत भाषायाश्च केंद्र केंद्रस्थलम अस्ति, यानी यह नगरी भारतीय संस्कृत यानी सॉरी भारतीय संस्कृति और संस्कृत भाषा का केंद्र स्थल है। यहीं से संस्कृत साहित्य और संस्कृति का प्रकाश सभी जगह फैला है। मुगल युवराज दारा शिकोह ने यहाँ आकर भारतीय दर्शन शास्त्रों का अध्ययन किया था। वह इनके ज्ञान से इतना ज़्यादा प्रभावित हुआ कि उसने इन उपनिषदों का अनुवाद फारसी भाषा में करिता करवाया। आगे चले। इयम नगरी, इयम मतलब यह, नगरी मतलब नगरी, तो यह नगरी विविध धर्माणाम, विविध धर्माणाम यानी विभिन्न धर्मों के संगम स्थली, संगम स्थली यानी मिलने का स्थान, तो संगम को संगम ही बोलेंगे, ठीक है। संगम स्थली का मतलब होता है मिलने का स्थान, तो संगम स्थली को संगम स्थली ही लिखेंगे, ठीक है। तो यह नगरी विविध धर्मों की संगम स्थली है। महात्मा बुद्धः, तीर्थंकरः, पार्श्वनाथः, शंकराचार्यः, कबीरः, गोस्वामी तुलसीदासः, अन्ये च बहवः महात्मनः अत्रागत्य स्वीयान् विचारान् प्रसारयन्। अब ये सब तो नाम है महान लोगों के, तो महात्मा बुद्ध का नाम महात्मा बुद्ध ही है, तो पढ़ लीजिए। तीर्थकर, पार्श्वनाथ, शंकराचार्य, कबीर, गोस्वामी तुलसीदास, अन्य चा बहवा, चा बहवा, बहवा बहुत से, चा और अन्य, अन, अन्य, ठीक है, और बहुत से अन्य महात्मना, महात्माओं ने अत्रागत्य यहाँ आकर, स्वीयान अपने, विचारान विचारों को, प्रसारयन फैलाया। ठीक है, तो यह नगरी विभिन्न धर्मों की संगम स्थली है। महात्मा बुद्ध, तीर्थकर पार्श्वनाथ, शंकराचार्य, कबीर, गोस्वामी तुलसीदास और बहुत से अन्य महात्माओं ने यहाँ आकर अपने विचारों को फैलाया। ना केवल दर्शने साहित्य धर्मे, ना केवल दर्शने, यहाँ पर ध्यान से समझिएगा, तो ना केवलम दर्शने, केवलम केवल, ना मतलब नहीं, तो केवलम केवल दर्शने दर्शन, साहित्य धर्मे, तो इसको ऐसे पढ़ना होगा कि केवल दर्शन और धर्म साहित्य के क्षेत्र में ही ना नहीं, ये समझ में समझ में आ रहा है यहाँ पे कि केवल दर्शन और धर्म साहित्य के क्षेत्र में ही नहीं, अपितु, अपितु कला क्षेत्रे अपि, कला क्षेत्रे कला के क्षेत्र में अपि भी, कला के क्षेत्र में भी इयं नगरी यह नगरी विविधानाम कलानाम, विविधानाम विविधानाम यानी विभिन्न प्रकार की या फिर तरह तरह की कलानाम कलाओं और शिल्पानाच, चा लगा यहाँ पे, चा मतलब और, शिल्पानाच तो शिल्पों के लिए कृते लोके विश्रुता, तो लोके यानी विश्व भर में, विश्रुता विश्रुता मतलब होता है प्रसिद्ध है, कृते मतलब होता है लिए, ठीक है। तो शिल्पानाच यानी शिल्पों के, कृत्य मतलब लिए, लोके विश्व भर में, प्रसुता विश्रुता मतलब होता है प्रसिद्ध, ठीक है। फिर से नहीं समझ में आया होगा तो फिर से पढ़ लेते हैं कि केवल दर्शन और धर्म साहित्य के क्षेत्र में ही नहीं अपितु कला के क्षेत्र में भी यह नगरी तरह तरह की कलाओं और शिल्पों के लिए विश्व भर में प्रसिद्ध है। तो याद हो गया होगा। चलिए आगे चलते हैं। चलिए एक बार फिर से बता देता हूं मैं आपको कि ना केवल दर्शने साहित्य धर्मे यानी केवल दर्शन और धर्म साहित्य के क्षेत्र में ही नहीं अपितु कला के क्षेत्र में भी, कला के क्षेत्र में भी इयं नगरी यह नगरी विविधानाम कलानाम तरह तरह की कलाओं और शिल्पों के लिए विश्व भर में प्रसिद्ध है। अब क्लियर है? अब नहीं पढ़ाऊंगा, अब खुद से पढ़िएगा। अत्रत्यः, अत्रत्य यानी यहाँ की, कौशेय साटिका, ये तो आप जरूर जानते होंगे। कौशेय साटिका का मतलब होता है रेशम की साड़ी, कहते हैं ना बनारस की साड़ी पहनी है आंटी जी ने, तो बनारसी साड़ी, ठीक है। तो अत्रत्या यानी यहाँ की, कौशेय साटिका का तात्पर्य होता है रेशम की साड़ियाँ। देशे देशे, देशे देशे यानी देश देश में, यानी देश विदेश में, सर्वत्र सभी जगह स्पृहान्ते, स्पृहान्ते मतलब पसंद की जाती हैं। तो ये हो जाएगा यहाँ की रेशमी साड़ियाँ देश देश यानी देश विदेश में सर्वत्र सभी जगह पसंद की जाती हैं। तो सर्वत्र मत बोलिए, आप ऐसे ही पढ़ लीजिए, ज़्यादा फूहड़ हो जा रहा है कि यहाँ की रेशमी साड़ियाँ देश विदेश में पसंद की जाती हैं। तो एक बार फिर से इसको पढ़ लेते हैं कि यह नगरी यह नगरी विभिन्न धर्मों की संगम स्थली है। महात्मा बुद्ध, तीर्थकर पार्श्वनाथ, शंकराचार्य, कबीर, गोस्वामी तुलसीदास और बहुत से अन्य महात्माओं ने यहाँ आकर अपने विचारों को फैलाया। केवल दर्शन और धर्म साहित्य के क्षेत्र में ही नहीं, अपितु कला के क्षेत्र में भी यह नगरी तरह तरह की कलाओं और शिल्पों के लिए विश्व प्रसिद्ध है या फिर विश्व भर में प्रसिद्ध है। यहाँ की रेशमी साड़ियाँ, यहाँ की रेशमी साड़ियाँ देशे देशे, देश विदेश में सर्वत्र स्पहान्ते पसंद की जाती हैं। तो यहाँ की रेशमी साड़ियाँ देश विदेश में पसंद की जाती हैं। अत्रत्यः यहाँ की, अत्रत्या मैंने पहले भी बताया था, यहाँ की प्रस्तर मूर्तियाँ, प्रस्तर मतलब पत्थर की, मूर्तियाँ मतलब मूर्तियाँ, यहाँ की पत्थर की मूर्तियाँ प्रथिता, प्रथिता का मैंने पहले बताया था प्रसिद्ध, तो प्रसिद्ध हैं। तो यहाँ की पत्थर की मूर्तियाँ प्रसिद्ध हैं। सोचिए, यहाँ की पत्थर की मूर्तियाँ प्रसिद्ध हैं। इयम निजम प्राचीन परंपराराम इदानीमपि परिपालयति, यानी इयम यह, निजम अपनी, प्राचीन यानी प्राचीन, परंपरा नाम यानी परंपरा, इदानीमपि इस समय भी, इदानीमपि इस समय भी, परिपालयति पालन कर रही है। तो इयम निजम यह अपनी प्राचीन परंपरा का इस समय भी पालन कर रही है। एक एक वर्ड्स क्लियर किए हैं यहाँ पे कि अत्रया प्रस्तर मूर्तियाँ प्रस्थिता, यहाँ की पत्थर की मूर्तियाँ प्रसिद्ध हैं, यहाँ अपनी प्राचीन परंपरा का इस समय भी पालन कर रही है। तथैव और इसीलिए गीयते गाया जाता है कवि भी, कवियों के द्वारा, इसीलिए कवियों के द्वारा गाया जाता है। मंगलम मरणम यत्र विभूतिर्यत्र भूषणम कौपीनं यत्र कौशयां काशी केनोपमायते। इसका तात्पर्य यहाँ पर है मंगलम। मंगलम मतलब कल्याणकारी, मरणम मतलब मरना, यत्र मतलब जहाँ, तो जहाँ मरना भी मंगलकारी है, कल्याणकारी है। जहाँ मरना कल्याणकारी है। विभूति यत्र भूषणम, विभूति यत्र, विभूति का मतलब होता है भस्म, विभूति मतलब भस्म। भस्म को आप समझिए कुछ इस तरह से, राख आप कह सकते हैं। जब शरीर को जलाया जाता है तो अंत में जो राख बचती है ना, उसको भस्म बोलते हैं, विभूति बोलते हैं, राख भी कह सकते हैं, ठीक है। तो विभूति, विभूति मतलब भस्म, यत्र जहाँ, भूषणम भूषण है, भूषण मतलब जैसे महिलाएं गहने धारण करती हैं वैसे ही बाबा लोग विभूति लगाते हैं, भस्म लगाते हैं अपने शरीर पर। तो जहाँ शरीर पर विभूति लगाना यानी शरीर पर भस्म लगाना ही भूषणम है, आभूषण है। कौपीनाम, कौपीनाम का मतलब होता है लंगोटी, बाबा लोग लंगोटी पहनते हैं। यत्र मतलब जहाँ, कौशयम, कौशयम मतलब रेशमी वस्त्र, तो जहाँ लंगोटी ही रेशमी वस्त्र है, काशी, वह काशी, काशी को बनारस भी कहते हैं, varanasi भी कहते हैं, ठीक है। तो वह काशी केनोप किसके द्वारा मायते मापी जा सकती है, यानी उस काशी को कोई माप नहीं सकता। तो जहाँ मरना कल्याणकारी है, यत्र जहाँ शरीर पर भस्म लगाना ही आभूषण है, जहाँ लंगोट ही रेशमी वस्त्र है, वह काशी किसके द्वारा मापी जा सकती है। इस श्लोक का सीधा सीधा मतलब है कि काशी अतुलनीय है और काशी की समानता किसी से नहीं की जा सकती। लास्ट में जब आप इस श्लोक का हिंदी लिखें, जैसे अगर आज आ जाता है बोर्ड एग्जाम में, तो ये चीज़ ज़रूर लिखें कि काशी अतुलनीय है और काशी की समानता किसी से नहीं की जा सकती। और इस वीडियो को अपने मित्रों के साथ ज़रूर शेयर करना है ताकि वो भी इससे लाभ ले सकें।